कला के लिए यह भी कहा गया कि सारी चीज़ें एक ठीक-ठीक अनुपात में होनी चाहिए, जिसका भी हम चित्रण कर रहे हैं समानुपातिक होनी चाहिए, जिस अनुपात में सब कुछ चित्रित किया जाए। तो इसके लिए एक बड़ी समस्या प्लेटो ने उठाई अपने डायलॉग में। वो कहता है कि कला के साथ एक बड़ी विसंगति है, और वो ये है कि कला में यदि हम ठीक-ठीक चित्रण करते हैं तो वह वस्तु असंतुलित दिखती है, देखने में वह असंतुलित लगती है। जैसे मान लीजिए कि एक मूर्ति पाँच फीट की है, उसको पचास फीट में बनाना है, है ना, पचास फीट की मूर्ति बनानी है, तो ठीक-ठीक अनुपात में जो अंगों के अनुपात हैं उसी अनुपा-, उसी रूप में उसको बड़े कर दिए जाएंगे तो मूर्ति पचास फीट की हो जाएगी। लेकिन जब मूर्ति बन के तैयार होगी तो वह मूर्ति कैसी दिखेगी? असंतुलित दिखते, दिखेगी, क्योंकि देखने वाले के पक्ष से आप विचार करें तो उसका शीर्ष जो होगा दूर होगा, दूरी के कारण ऊपर का भाग छोटा दिखेगा, नीचे का भाग नज़दीकी के कारण बड़ा दिखेगा, तो मूर्ति असंतुलित दिखेगी। अब देखिए, कलाकार ने तो ठीक-ठीक चित्रित किया, लेकिन दिख रही है मूर्ति असंतुलित। दूस-, तो कलाकार क्या करता है, शिल्पकार क्या करता है कि मूर्ति को असंतुलित ही बनाता है, ऊपर के भाग को ज़्यादा बड़ा बना देता है, नीचे के भाग को छोटा कर देता है। अब देखने में मूर्ति ठीक लगती है। तो अब बताइए, कला में किसका अनुपालन होना चाहिए? यथार्थ चित्रण से असंतुलन लगता है और अयथार्थ चित्रण से संतुलन लगता है। ये कहता है कि this is a great anomaly in art. इसका क्या करें, हुँ? किस पर ध्यान देना चाहिए एक कलाकार को, एक चि-, एक कलाकार, चित्रकार को, मूर्तिकार को किस पर ध्यान देना चाहिए? जो दिखाई देता है उस पक्ष को ग्रहण करना चाहिए या यथार्थ रूप में चित्रित करना चाहिए?